Hello everyone, welcome to Ravi Deti classes. आज की वीडियो का टॉपिक है slogans of great leaders. तो आज के इस वीडियो में हम कवर करेंगे जो हमारे ग्रेट लीडर्स रहे हैं, उनके जो slogans रहे, उनके जो नारे रहे हैं, उन्हें हम कवर करेंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने सभी क्वेश्चन सिलेक्टेड और इम्पॉर्टेंट लिए हैं। अगर आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल रहने वाली है। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। Who gave the slogan जय जवान जय किसान? जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया था? बहुत ही फेमस Slogan है और ये Slogan दिया था फ्रेंड्स किसने? लाल बहादुर शास्त्री जी ने। तो याद रखेंगे, डायरेक्टली फ्रेंड्स हमें ध्यान रखना है कि लाल बहादुर शास्त्री जी के द्वारा कौन सा Slogan दिया गया, जय जवान जय किसान। अच्छा फ्रेंड्स, बात करती हैं लाल बहादुर शास्त्री जी के बारे में। सो ये इंडिया के सेकंड प्राइम मिनिस्टर रहे थे और कब से कब तक रहे थे बात करें तो 1964 से लेके 1966 तक रहे थे ये भारत के सेकंड प्राइम मिनिस्टर। ऑल्सो ये भारत के होम मिनिस्टर पद पे भी इन्होंने काम किया था और ये भारत के सिक्स्थ होम मिनिस्टर भी रहे थे 1961 से लेके 63 तक। तो ये थोड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट है फ्रेंड्स, इनको ध्यान रखिएगा। ऑल्सो फ्रेंड्स, यहाँ से इंपॉर्टेंट पॉइंट में क्या ध्यान रखना है कि इन्हें फेमस अवार्ड मिला था जो कि भारत का हाईएस्ट सिविलियन ऑनर है, जिसे हम कहते हैं भारत रत्न। सो इन्हें भारत रत्न जो मिला था वो पॉस्ट्यूमसली मिला था कब? 1966 में। तो ये इंपॉर्टेंट कुछ पॉइंट्स हैं फ्रेंड्स इनके बारे में जो हमें याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है friends, who said these words मारो फिरंगी को? किसने ये शब्द कहे थे जो कि क्या शब्द है मारो फिरंगी को? ये कहे थे फ्रेंड्स किसने? मंगल पांडे जी ने। अच्छा फ्रेंड्स, यहाँ से एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये बन जाता है कि मंगल पांडे जी को फांसी कब दी गई थी? वो ईयर और वो डेट आप लोगों से एग्जाम में पूछ सकते हैं। तो इन्हें फांसी दी गई थी एट्थ ऑफ अप्रैल 1857 में। ठीक है, तो 1857 का जो रिवॉल्ट हुआ था उसके, उसमें ये प्रथम शहीद हुए थे। सो इनकी फांसी का जो ईयर है, जो डेट है फ्रेंड्स, वो ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, who gave the slogan इनकलाब जिंदाबाद? इनकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? सही आंसर है भगत सिंह जी ने नारा दिया था इनकलाब जिंदाबाद। फ्रेंड्स, यहाँ से कि मोस्ट इंपॉर्टेंट बात हमें ध्यान रखनी है कि भगत सिंह जी, सुखदेव और राजगुरु जी को फांसी कब दी गई थी, ये ईयर आप लोगों से पूछ लेते हैं। तो ध्यान रखेंगे 23 मार्च 1931 को जो है इन तीनों को फांसी दी गई थी। अगला क्वेश्चन है, who gave the slogan Delhi चलो? सो क्वेश्चन में पूछा गया है कि दिल्ली चलो का नारा किसने दिया था? आंसर है फ्रेंड्स सुभाष चंद्र बोस जी ने नारा दिया था दिल्ली चलो।
फ्रेंड्स, सुभाष चंद्र बोस जी का जो जन्म हुआ था वो ट्वेंटी थर्ड ऑफ जनवरी 1897 को हुआ था कटक उड़ीसा में। तो इसलिए तेईस जनवरी को ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स कि पराक्रम दिवस के रूप में सेलिब्रेट किया जाता है उनकी बर्थ एनिवर्सरी को। ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाता है। ऑल्सो जो आज़ाद हिंद फौज है उसके फाउंडर भी जो है वो कही जाती हैं और इन्होंने एक और बहुत ही फेमस स्लोगन दिया था कि तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। ये स्लोगन भी किसके द्वारा दिया गया था? सुभाष चंद्र बोस जी के द्वारा। एक और पॉइंट यहाँ से ध्यान रखिएगा, उन्होंने एक न्यूज़पेपर की शुरुआत करी थी और उस न्यूज़पेपर को नाम दिया था स्वराज, और इसे कब शुरू किया गया था? 1927 में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, who gave the slogan do or die, करो या मरो का नारा किसने दिया था? तो आप सभी जानते हैं किसके द्वारा दिया गया था, महात्मा गांधी जी के द्वारा। सबसे पहला पॉइंट हमें यहाँ से ध्यान रखना है कि महात्मा गांधी जी का फुल नेम क्या था। कई बार एग्जाम में यही पूछ लेते हैं, इनका पूरा नाम क्या था फ्रेंड्स? मोहनदास करमचंद गांधी, ये इनका फुल नेम था, अच्छे से ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स। और महात्मा गांधी जी को फादर ऑफ नेशन जो है, नेशन के नाम से जाना जाता था, इनको एज अ इनको कहा जाता था। अच्छा फ्रेंड्स, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट कि महात्मा गांधी जी को जो बापू की उपाधि है वो किसके द्वारा दी गई थी? क्वेश्चन कई बार पूछ लेते हैं। सो सिक्स ऑफ जुलाई 1944 को सुभाष चंद्र बोस जी के द्वारा महात्मा गांधी जी को बापू की उपाधि दी गई थी। याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। एक और इम्पॉर्टेंट पॉइंट फ्रेंड्स, आपने सुना होगा चंपारण सत्याग्रह के बारे में। जो चंपारण सत्याग्रह था फ्रेंड्स, बिहार में जो है चंपारण जिले में 1917 में जो है इसे शुरू किया गया था और इसे गांधी जी के नेतृत्व में शुरू किया गया था, इसलिए ध्यान रखिएगा इसका नेतृत्व गांधी जी ने किया था और गांधी जी के नेतृत्व में होने वाला ये पहला सत्याग्रह था जिसका नाम क्या था? चंपारण सत्याग्रह। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, who gave the slogan Jai Hind? जय हिंद का नारा किसने दिया था? आंसर है फ्रेंड सुभाष चंद्र बोस जी के द्वारा दिया गया था जय हिंद का नारा। Next question, who gave the slogan Hindi Hindu Hindustan? Answer is Bharatendu Harishchandra. इन्होंने फ्रेंड्स नारा दिया था हिंदी हिंदू हिंदुस्तान। भारतेंदु भारतेंदु हरिश्चंद्र जी की बात करते हैं फ्रेंड्स, तो इन्हें कहा जाता है father of Hindi literature, also father of Hindi theatre के नाम से भी इनको रिकॉग्नाइज किया जाता है। एक और इम्पॉर्टेंट बात ध्यान रखिएगा, ministry of information and broadcasting ने जो है भारतेंदु हरिश्चंद्र अवार्ड की शुरुआत की थी 1983 से कि हिंदी मास कम्युनिकेशन में जो ओरिजिनल राइटिंग्स है उनको प्रमोट करने के लिए इस अवार्ड को शुरू किया गया था।
Next question, who gave the slogan Hey Ram? Hey Ram का नारा किसने दिया था? सही आंसर है फ्रेंड्स महात्मा गांधी जी ने नारा दिया था friends Hey Ram. Next question, who gave the slogan विजयी विश्व तिरंगा प्यारा? राइट आंसर है श्याम लाल गुप्ता। तो श्याम लाल गुप्ता जी ने नारा दिया था विजयी विश्व तिरंगा प्यारा। जो फ्रेंड्स विजय विश्व तिरंगा प्यारा है, ये भारत का झंडा गीत या इसे आप भारत का ध्वज गीत भी बोल सकते हैं। और ये किसने, ये किसने इसकी रचना की थी? श्याम लाल गुप्ता जी ने। अगला क्वेश्चन है, who gave the slogan quit India? Bharat छोड़ो का नारा किसने दिया था? सही आंसर है महात्मा गांधी जी ने जो फेमस स्लोगन दिया था quit India. Next question, who gave the slogan Swaraj is my birth right? Swaraj मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है का नारा किसने दिया था? आंसर है फ्रेंड्स बाल गंगाधर तिलक जी ने। फ्रेंड्स बात करते हैं बाल गंगाधर तिलक जी के बारे में, तो इन्हें लोकमान्य तिलक के नाम से भी जाना जाता है। और जो स्वराज शब्द था, स्वराज शब्द को सबसे पहली बार बाल गंगाधर तिलक जी ने ही मतलब एक तरीके से बोला था। इनके द्वारा दो इम्पॉर्टेंट न्यूज़पेपर की शुरुआत की गई थी। उनके नाम ज़रूर ध्यान रखिएगा, एक का नाम है केसरी और दूसरे का नाम है मेहरता। तो ये दो समाचार पत्र शुरू किए थे बाल गंगाधर तिलक जी ने। अगला क्वेश्चन है, who gave the slogan सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है? तो ये नारा किसने दिया था? राम प्रसाद बिस्मिल जी के द्वारा नारा दिया गया था, सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है। Next question, who gave the slogan सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा? करेक्ट आंसर इज इकबाल। तो इकबाल जी के द्वारा नारा दिया गया था सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा। Next question, who gave the slogan you give me blood I will give you freedom? तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा का नारा किसने दिया था? सही आंसर है सुभाष चंद्र बोस जी के द्वारा ये नारा दिया गया था। Next question, who gave the slogan Simon Commission go back? Simon Commission वापस जाओ का नारा किसने दिया? सही आंसर है लाला लाजपत राय जी ने। अच्छा फ्रेंड्स, यहाँ से एक छोटी सी इंपॉर्टेंट पॉइंट हमें ध्यान रखना है कि जो साइमन कमीशन है, साइमन कमीशन कब भारत आया था? 1928 में जो है भारत आया था। और साइमन कमीशन ने अपनी रिपोर्ट कब जो है प्रस्तुत की थी वो भी याद रखेंगे, ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ मई 1930 को। तो ये दो इंपॉर्टेंट पॉइंट बन सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, who gave the slogan who lives if India dies?
भारत मरेगा तो कौन जीवित रहेगा का नारा किसने दिया था? सही आंसर है जवाहरलाल नेहरू जी ने नारा दिया था, who lives if India dies. Jawaharlal Nehru ji की बात करते हैं तो ये भारत के जो है फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर रहे थे। भारत को फ्रेंड जिस दिन स्वतंत्रता मिली थी फिफ्टींथ ऑफ अगस्त 1947 को, तो उसी दिन ये भारत के बने थे फर्स्ट जो है प्राइम मिनिस्टर। जब 1964 में फ्रेंड्स हार्ट अटैक की वजह से इनकी डेथ हो गई थी, उनकी मृत्यु के बाद में सेकंड प्राइम मिनिस्टर कौन बने थे? मैंने आपको स्टार्टिंग में भी बताया था, लाल बहादुर शास्त्री जी। अगर फ्रेंड्स यहाँ से एक इंपॉर्टेंट और पॉइंट डिस्कस करें, फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर की ही बात हो रही है तो पहली वुमेन प्राइम मिनिस्टर कौन बनी थी भारत की, तो उनका नाम भी याद रखेंगे, इंदिरा गांधी जी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। Who gave the slogan go back to Vedas? वेदों की ओर लौटो का नारा किसने दिया था?